आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे harad के चमत्कारी फायदों के बारे में। harad अनेक बीमारियों में प्रभावी औषधि का काम करती है। हर रोज harad की चटनी भोजन के साथ सेवन करने से बुद्धि बल और आयु में वृद्धि होती है। भोजन के अंत में harad का सेवन करने से वात, पित्त और कफ से उत्पन्न विकार शांत हो जाते हैं। harad को नमक के साथ मिलाने से कफ, खांड के साथ मिलाने से पित्त और घी के साथ मिलाने से वायु यानी वात के रोग ठीक हो जाते हैं और harad को गुड़ के साथ मिलाने से सभी बीमारियों का नाश हो जाता है। अजीर्ण होने की स्थिति में harad, पीपरी और सेंधा नमक को समान मात्रा में लेकर इसका चूर्ण बनाकर एक चम्मच चूर्ण को गुनगुने पानी के साथ लेना चाहिए। harad को उबालकर खाने से दस्त बंद हो जाते हैं। harad बहेड़ा आंवले के चूर्ण को समभाग में सेवन करने से कब्ज दूर होता है और आंतों की शुद्धि होती है। जोड़ों के दर्द में और गठिया में पुराने गुड़ और harad के चूर्ण को समान मात्रा में लेकर इसके छोटे-छोटे लड्डू बनाएं और एक लड्डू को रोजाना खाने से शरीर में हर तरह के दर्द सूजन में लाभ होता है। आंखों की समस्या होने पर रोजाना harad के पानी से आंखों को धोएं, इससे नेत्र विकार दूर होते हैं और आंखों की रोशनी बढ़ती है। खांसी की परेशानी होने पर harad, काली मिर्च और पीपरी तीनों को समान मात्रा में मिलाकर आधी चम्मच चूर्ण का सेवन गुड़ के साथ करें। harad का बारीक चूर्ण बनाकर दंतमंजन करने से दांत साफ और निरोगी रहते हैं। गुड़ के साथ harad का सेवन करने से पीलिया रोग में भी ये बहुत लाभदायक है। सुबह शाम गुड़ के साथ इसका सेवन करने से बवासीर भी ठीक हो जाती है। और harad के चूर्ण को किशमिश के साथ लेने से एसिडिटी की समस्या में बहुत लाभदायक है। और जिन लोगों को भूख कम लगती है उन्हें खाने से पहले छोटी सी harad को चबाकर खाना चाहिए। इससे कुछ ही दिनों में भूख अच्छी लगने लगती है। मुंह में छाले होने पर harad को पानी में घिसकर उसे छालों पर लगाएं। ऐसा चार पांच बार करते ही मुंह के छाले बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। और जिनको किसी भी तरह की एलर्जी है उन्हें भी harad का सेवन करना चाहिए। harad खून की सफाई करती है और एलर्जी से छुटकारा दिलाती है। harad का सेवन करते समय कुछ सावधानियां भी रखनी चाहिए। harad का सेवन केवल सीमित मात्रा में ही करना चाहिए और गर्भवती महिलाओं को harad का सेवन नहीं करना चाहिए।